हेलो एवरीवन, उम्मीद से भरी एक नई सुबह में आपका स्वागत है मेरे चैनल में। ये देखिए, ये मैं आपको खूब कुरकुरी, स्वादिष्ट, हेल्दी, टेस्टी टेस्टी मसाला मठरी की रेसिपी बताने वाली हूँ। देखिए, मैंने इसको एयर टाइट डिब्बे में रख लिया है। अब हम इसकी तैयारी करते हैं। मैं चूँकि ये आपको थोड़ी हेल्दी टाइप से बताने वाली हूँ, इसके लिए मैंने पालक, थोड़े से पालक को बॉईल करने के लिए अच्छे से वॉश करके थोड़ा बॉईल करने के लिए गर्म पानी मैंने गैस के ऊपर रख दिया है, उसमें बॉईल कर रही हूँ पालक को। बस दो तीन मिनट में ही फ्रेंड्स ये बॉईल हो जाता है, ज़्यादा देर हमको नहीं करना है। इसको नमक डाल के हमको बॉईल करना है, क्योंकि इसका कलर नमक डालने से वैसे ही हरा का हरा बना रहता है। तो हमको नमक डाल के ही इसको बॉईल करना है। दो तीन मिनट में बॉईल हो जाता है। अब इसको हम गैस का फ्लेम ऑफ करके इसको ठंडा करने के लिए रख देते हैं। और आइए फिर आगे की तैयारी करते हैं जब तक ये ठंडा हो रहा है। ये देखिए, मैंने ये दो कटोरी लगभग 500 ग्राम मैंने maida ले लिया है। आप चाहे तो गेहूँ के आटा से भी बना सकते हैं, बट मैं मैदे से ही बना रही हूँ ये। तो हमको ये दो कटोरी maida ऐड कर लेना है अच्छे से छान के। और इसमें हम क्या-क्या डालेंगे देखते हैं, चलिए। इसमें सबसे पहले मैंने घी ऐड किया है, ये लगभग 100 ग्राम घी हमको दो कटोरी घी मूवन के लिए मिक्स करना है। और इसको अच्छे से नमक डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये नमक डाल रही हूँ। बहुत ही करारे crispy मठरी की रेसिपी है फ्रेंड्स। वीडियो को आप एंड तक देखिए, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। देखिए, मैंने मोवन को अच्छे से मिक्स कर लिया हाथ से। हमको अच्छे से ही मिक्स करना है, कम लगे तो हमको और आप डाल सकते हैं थोड़ा एक वन टी स्पून। तो ये देखिए, आइए अब इसके मसाले के लिए, चूँकि ये मैं मसाला मठरी बना रही हूँ, तो ये मैंने वन टीस्पून सौंफ, वन टीस्पून जीरा और सूखी धनिया साबुत वाली वन टीस्पून, और ये आ, कसूरी मेथी सूखी वाली। अब इसको हम ग्राइंडिंग जार में दरदरा पीस लेंगे। पीस के इसको हम एक कटोरी में रख देते हैं, क्योंकि इसका उपयोग हम बाद में करेंगे, अभी नहीं डाल रहे हैं आटे में हम इसका। देखिए, ये मसाला हमारा तैयार हो गया है। अब हम ये पालक ठंडा हो चुका है इतनी देर में, अब इसको भी पीस के रख लेते हैं। देखिए, पालक पीस चुका, ये भी हम रख लेते हैं प्लेट में निकाल के। और इसमें मैं ये थोड़ा सा सेंधा नमक और थोड़ा सा अमचूर पाउडर डाल रही हूँ, देखिए मसाले में। और यहाँ पे हमको अजवाइन भी मिक्स करना है, या फिर अजवाइन आप आटा में भी मिक्स कर सकते हैं।
ये हमारा मसाला तैयार हो गया है। अब इसको हम रख देते हैं, इसका उपयोग बाद में करेंगे। आप वीडियो को देखिए, आपको समझ में आएगा। ये देखिए, मैंने अमचूर पाउडर, अजवाइन मिक्स कर लिया। ये थोड़ा काली मिर्च है, काली मिर्च पाउडर भी हमको डालना है इसमें। काली मिर्च भी मिक्स कर हो गया ये मसाले में। अब ये मैंने maida ले लिया है, लगभग पाँच सौ ग्राम maida है ये। तो इस, इसको हम दो भाग में कर लेंगे maida जो हमने मोवन में मिक्स करके रखा था, इसको हाफ हाफ पार्ट्स करके बराबरी से हमको रख लेना है, क्योंकि हमको इसको अलग-अलग प्रकार से इसका डो तैयार करना है। इसलिए मैंने आधे आधे बर्तन में उसको खाली करके ट्रांसफ़र करके रख लिया है और आधे में हम पालक से इसका डो तैयार करेंगे। जो हमने पालक पीस के रखा था उसी से इसका डो तैयार हो जाएगा। इसमें हमको पानी ऐड नहीं करना है, ये डो उसी पालक से डो बन के तैयार हो जाएगा। ये देखिए, अगर आपको पानी लगे तो थोड़ा सा छींटा मार सकते हैं पानी का। और ये डो तैयार है पालक वाला। अब ये बाकी का वाला आधा, इसको भी डो तैयार कर लेते हैं। क्योंकि सॉफ्ट डो ही बनाना है, ज़्यादा हार्ड ना हो ना ज़्यादा गीला ना हो। जैसे हम पूड़ी का बनाते हैं बस वैसे ही डो तैयार करना है। ये देखिए, इसमें मैं थोड़ा सा सिंपल वाले, इसमें मैं थोड़ा सा अब मसाला ऐड कर रही हूँ। पालक वाले में मैंने मसाला ऐड नहीं किया है। इसमें हमको ये जो मसाला दरदरा पिसा हुआ था, कुटा हुआ, उसको एक से डेढ़ चम्मच हम इसमें ऐड कर लेंगे, मिक्स कर लेंगे। अब इसका भी डो तैयार कर लेते हैं, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के। देखिए, ये भी डो तैयार हो गया। इसको हम रेस्ट के लिए रख देंगे। ये दोनों डो तैयार हो चुका है हमारा। अब इसको रख दे रख देते हैं ढाक के। अब आगे की तैयारी देखते हैं। ये देखिए, मैंने एक कटोरी में ये मैंने कॉर्न फ्लोर ले लिया है, टू टीस्पून। आप चाहे तो यहाँ पे maida भी ले सकते हैं। मैंने कॉर्न फ्लोर लिया है और इसमें हम ये सॉफ्ट घी इसका साटा बना के रख लेंगे, क्योंकि ये हमको आगे हमको इसकी ज़रूरत है। ये मैदे से भी या फिर कॉर्नफ्लोर से ये सॉफ्ट घी से बन जाता है। इसको अच्छे से मिक्स करके रख लेते हैं। देखिए, पाँच से दस मिनट हो चुका है। अब हम इसको अच्छे से सॉफ्ट कर लेंगे एक बार और मसल मसल के आटा को। फिर इसकी लोइयाँ बना के रख लेंगे।
थोड़ी बड़ी बड़ी सी हमको इसके लोइया बनाना है तो ये मेरे इतने में आठ आठ लोई बन के तैयार है। देखिए बराबरी से समसम ये आठ इसके आठ इसके। तो हम अब इसको बेल लेंगे, इसकी रोटी बेल लेंगे घी लगा के। गाइस मैं आपको याद दिला दूँ, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक तो आप करते ही हैं, लेकिन आप कमेंट्स नहीं करते हैं। कमेंट्स भी मुझे करके ज़रूर बताइए और शेयर भी करा कीजिए। ये देखिए मैंने एक रोटी बेल लिया है सिंपल आटे की और एक पालक वाले आटे की। ये फटाफट से बेल बेल जाते हैं। देखिए घी लगा के आपको बेलना है। अब ये जो साटा तैयार करके रखे थे वो हम इसमें दोनों से पालक वाले में भी और इसमें भी हमको लगा लेना है और इसमें थोड़ा सा मसाला डाल लेना है, क्योंकि हमने पालक वाले में मसाला नहीं ऐड किया था तो इसमें हमको मसाला लगाना है। और ये देखिए ये इसको हमको पलटा देना है। अब हम ये वाला इसके ऊपर पलटा के रख देंगे। ये देखिए अब इसको अच्छे से चिपका लेंगे या फिर आप एक बार बेलन भी इसके ऊपर चला सकते हैं चिपक, चिपकाने के लिए। अच्छे से इसको चिपका लेना है। अब इस, इसके रोल बना लेना है हमको ऐसे टाइट से, ऐसे करके मोड़ मोड़ के धीरे धीरे इसके रोल बना लेना है। ये देखिए धीरे धीरे से इसकी रोल बना लेना है। ये रोल हमारा बन चुका। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे छोटे छोटे से पेड़े इसके। ये देखिए बना के रख लेते हैं छोटे छोटे से कट करके, लगभग आधी आधी इंच के छोटे छोटे से। पूड़ी से भी कम हमको इसका लेना है, छोटी छोटी बिल्कुल लोइया। ये देखिए ये देखिए कितने सुंदर डिज़ाइनदार वाले ये पेड़े बन के तैयार हैं। अब इसको हम कैसे बनाना है ये देखिए, इसको हम थोड़ा सा प्रेस करेंगे, दबाएंगे। ये देखिए हल्का सा इसको दबाएंगे और इसको बेल लेंगे। ये देखिए ये बेल गया हमारा। ये देखिए कितने सुंदर दिख रहे हैं, बिल्कुल डिज़ाइन वाले मठरी। ये देखिए ये लोहिया भी रखी हुई है और ये देखिए मेरे दो थाली में बिल चुके हैं। अब मैंने गैस के ऊपर तेल गरम कर लिया है। अब गैस का फ्लेम मीडियम ही रखना है हमको और फिर इसको तलने के लिए हमको डालना है एक एक करके। जितने आ जाए उतने डालना। ये देखिए फ्रेंड्स कितनी, कितना सुंदर कलर है, कितनी डिज़ाइनदार मठरी बनके तैयार है crispy वाली। अब हम इसको इसी प्रकार से पूरे मठरी को हमको तलना है लो मीडियम फ्लेम में। इसमें थोड़ा टाइम लगता है बट इसको ऐसे ही तलना है हमको लो मीडियम रख के।
गुलाबी गुलाबी से और डिज़ाइनदार मठरी और हेल्दी भी है क्योंकि इसमें हमने पालक डाला है और मसाला भी हेल्दी वाला डाला है। इसलिए ये देखिए हमारी पूरी मठरी तल के रेडी हो चुकी है। मैं ऐसे थाली में आपको रख के दिखा रही हूँ। ना ये टूटती भी नहीं है और crispy भी है। ये देखिए ये देखिए कितनी बढ़िया मठरी है। अब इसको हम पूरी तरीके से ठंडा करके फ्रेंड्स फिर हमको एयर टाइट डिब्बे में इसको रखना है। जब भी आप इसको रखें तो पूरे तरीके से ठंडा करके फिर एयर टाइट डिब्बे में ही रखें। तो मठरी वैसे ही crispy बनी रहती है, चाहे तो आप पंद्रह दिन, बीस दिन भी रख सकते हैं, अगर आप ज़्यादा बना लेंगे तो। तो मठरी वैसी की वैसी रहेगी, crispy और टेस्टी। ये देखिए कितनी सुंदर मठरी बन के रेडी है। आप भी मेरा वीडियो अच्छा लगे तो आप भी बनाइए, खाइए, खिलाइए और मेरे वीडियो को लाइक करिए, मुझे कमेंट्स करके बताइए ज़रूर। ये देखिए मेरा एयर टाइट डिब्बे में मठरी तैयार है। ये देखिए कितनी crispy है, एक मैं आपको तोड़ के भी दिखा रही हूँ। ये देखिए कितनी मुलायम crispy. Thank you friends, मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care.